सो हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी। आज की वीडियो में हम जो भी है चार्ट एनालिसिस करना सीखेंगे। अब देखो यार, मुझे ये नहीं पता कि आप कैसे चार्ट एनालिसिस करते हैं एंड किस तरीके से आप डिसीजन लेते हैं कि मुझे यहाँ पर एंट्री लेनी चाहिए या फिर यहाँ पर एंट्री लेने के बाद वहाँ पर एग्जिट करना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। लाइक आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, देखो हम ना तो कोई इंडिकेटर यूज़ करेंगे, ओनली हम चार्ट एनालिसिस करेंगे, थोड़ा सा प्राइस एक्शन के ऊपर भी बात करेंगे, किस तरीके से सपोर्ट और असिस्टेंस ड्रॉ करते हैं वो भी, उसके ऊपर भी हम थोड़ा सा बात करेंगे, थोड़ी सी बात करेंगे। एंड कब हमें एंट्री लेनी चाहिए और कितना हमें टारगेट और स्टॉप लॉस रखना चाहिए, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखो अगर आप trading करते हैं या फिर <laughs> मैं भी trading करता हूँ, आप ट्रेडर हो एंड तो सबसे पहले सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ होती है मार्केट में वो क्या होती है, सबसे इम्पोर्टेंट। देखो आपको चार्ट एनालिसिस करना आता है, आपको ये भी पता होता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी, कई बार होता है ऐसा, लेकिन मार्केट आपको चकमा देकर फिर ऊपर जाती है, ऐसा होता है कई बार, मैंने देखा है, मेरे साथ हुआ है। ये सारी चीज़ें यार फेस कर चुका हूँ और कर भी रहा हूँ मैं, ऐसी कोई ये नई बात नहीं है और ये चीज़ें चलती रहेंगी मार्केट में, आपको पता होगा। देखो ध्यान से सुनना, मैं बिल्कुल सही बता रहा हूँ। ये Stock Market है, इसमें सिर्फ वो ही रुकेगा जिसके पास बहुत तगड़ा जिगरा होगा। भाई मुझे सही झूठ नहीं बोल रहा भाई साहब, मार्केट आपको बिल्कुल क्या बोलते हैं कि <laughs> आपकी जेब में एक रुपया भी नहीं छोड़ेगी मार्केट, झूठ नहीं बोल रहा, ऐसी मार्केट है ये। मतलब कि इसकी गलतियां मैं नहीं बोलूँगा, इसकी गलतियां हैं क्योंकि हमारी गलतियां हैं यार। देखो एक बात बताइए, हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट में से मान के चलो दस में से सिर्फ एक ही आदमी, एक ही ट्रेडर प्रॉफिट में क्यों है? इस पर थोड़ा सा आपने कभी भी यार सोचा है, ऐसा क्यों है भाई यार, ऐसा क्या वो करता है एक और नौ गलतियां करते हैं, ऐसा क्या करते हैं वो? कभी भी आपने सोचा हो, थोड़ा सा यार आपने दिमाग लगाया हो, कभी देखा हो ऐसा क्या मेरे अंदर ऐसा क्या है या फिर उसके अंदर ऐसा क्या है, वो क्या करता है, मैं क्या करता हूँ। देखो आपके मन में ऐसा होगा कि उस एक बंदे के पास पैसा ज़्यादा है और नौ बंदों के पास पैसा नहीं है।
ठीक है, वो बात अलग है कि उसके पास पैसा ज़्यादा है, पैसा ज़्यादा है, मान के चलो इसके पास पचास करोड़ रुपए है, पचास सी आर है, पचास करोड़ रुपए। अब एक बात बताओ, ये पचास करोड़ रुपए अगर इसको कुछ पता ही नहीं होगा, जो नियम है उनको फॉलो ही नहीं करेगा, तो मार्केट में कोई पचास करोड़ रुपए कुछ ज़्यादा है, वो उड़ जाएंगे वो तो यार, मानते हो ना, वो तो उड़ जाएंगे। तो वो ऐसा क्या कर रहा है यार, क्या फॉलो कर रहा है, कुछ तो कर रहा होगा यार, जो भाई साहब नब्बे यानी कि नौ बंदे नहीं कर रहे, नब्बे परसेंट लोग ऐसा क्या कर रहे हैं, या फिर एक परसेंट लोग ऐसा क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है कि वो प्रॉफिट में है, हम लॉस में हैं। हमारे साथ क्या होता है, दो दिन प्रॉफिट में होते हैं, तीसरे दिन लॉस कर देते हैं। जो प्रॉफिट हमने किया है, लाइक हमने पाँच हज़ार का प्रॉफिट किया है, और तीसरे दिन उस पाँच हज़ार के प्रॉफिट के अलावा, लॉस के अलावा पाँच हज़ार और लॉस कर देते हैं, यानी कि दस हज़ार का लॉस। दो दिन में, दो दिन में पाँच हज़ार का प्रॉफिट किया था, थोड़ा सा रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करके ढाई ढाई दो दो तीन तीन चार चार जितना भी आप करते हैं, जैसे भी आप करते हैं, बिगनर जैसे भी करते हैं। अगले तीसरे दिन क्या हुआ कि भाई साहब मार्केट ने मेरा ऐसे हिट करा दिया या कुछ भी करा दिया हो, या मार्केट ने आपको एक धोखा सा दे दिया कि मार, मार्केट आपको पता था कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी, ठीक है, लेकिन आपने trade मारी और मार्केट नीचे आकर आपको डरा कर यहाँ पर कुछ ऐसा दिखाकर कैंडलस्टिक पैटर्न नेगेटिव बनाकर कि भाई मार्केट नहीं जाएगी, मुझे एग्जिट करना पड़ेगा, ठीक है ना, और उसके बाद मार्केट ऊपर चली जाती है। और उतना, और जहाँ तक आपने सोचा था ना उस रेसिस्टेंस को तोड़कर भी और ऊपर चली जाती है। और जो आपने प्रीमियम प्राइस ख़रीदा था ना हंड्रेड पर, उसे अस्सी पर सेल कराकर मार्केट, वो ही प्रीमियम प्राइस तीन सौ चार सौ रुपये का हो जाता है। फिर आपको कैसा लगता है? अब होता है क्या है, अब होता है आपकी साइकोलॉजी पर इफ़ेक्ट। वो सीधा का सीधा आपको इफ़ेक्ट करेगी कि ये क्यों कर दिया मार्केट ने। अब यहाँ पर आप, आप नहीं हो, यहाँ पर मार्केट ने आपको काबू कर लिया है। ध्यान से सुनो, अब यहाँ पर आप, आप नहीं हो, मार्केट ने आपको काबू कर लिया है। अब यहाँ पर करोगे आप गलतियाँ, सबसे पहले करोगे आप उस लॉस को रिकवर करने की कोशिश। ध्यान से सुनना, ये वीडियो मैं चार्ट एनालिसिस या उसके ऊपर बताऊंगा, लेकिन ये चीज़ें सबसे पहले ज़रूरी है। चार्ट एनालिसिस आपको आता है, सब कुछ आपको आता है यार भाई, सबको सब कुछ आता है। जो ट्रेडर है ना उसको सब कुछ पता है, लेकिन फिर भी लॉस में है ना। वही तो मैं आपको बता रहा हूँ कि गलतियाँ क्या कहाँ पर हमारे साथ हो रही है, कहाँ पर हो रही है। तो वो क्या करता है, वो उसका माइंड ख़राब हो गया यार, वो उस, उसका मतलब कि धोखा सा दे दिया मार्केट ने। अब धोखा जहाँ पर हो जाता है वहाँ पर फिर कुछ पता नहीं होता है, गम में या फिर कैसे भी आपको गुस्सा आ जाता है, गुस्से में गम में कि क्या हो गया है, क्या मेरा कैपिटल चला गया, ये अगर मैं इसको बेचता नहीं तो मेरा 200 पॉइंट का आज प्रॉफिट हो जाता, लगभग आपने 100 क्वांटिटी ले रखी तो 20,000 का प्रॉफिट। तो ऐसा आपके मन में आएगा। यही तो यार सबसे बड़ी दिक्कत भाई।
अब यहाँ पर आप गलत डिसीजन ले रहे हो, आपको ये चीज़ें नहीं सोचनी चाहिए, क्योंकि मार्केट में ऐसा होता है। मार्केट कभी भी आपको भाई साहब आपका प्रीमियम प्राइस कभी कभी हज़ार पॉइंट कर देगा, कभी कभी उसका वो जीरो भी हो जाएगा। तो यहाँ पर अब आपको गलती क्या करोगे थे, अब जो 20 पॉइंट का आपका लॉस हुआ था ना, और जो आपको धोखा मिला था, उस धोखे को रिकवर करोगे, 20 पॉइंट को रिकवर करने की कोशिश करोगे। अब trade लोगे, या तो मार्केट ऊपर जा रही ऊपर जा रही है, आप कॉल में एंट्री लोगे, या फिर आप एक काम करोगे, मार्केट ऊपर जा रही है, आप ढूंढोगे पुट की एंट्री कि कहाँ पर मैं पुट में एंट्री लूँ, क्योंकि मार्केट अब गिरा अब गिरा, आप ऐसा सोचोगे तो वो और लॉस बढ़ जाएगा आपका। ये आपने देखा भी होगा, ऐसी बात नहीं है कि मैं आपको ये नई चीज़ें बता रहा हूँ, ये आप सब सीख चुके हो, आपने सब सुना है, आपको पता है, लेकिन फिर भी आप ये करते हो। तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूँ, अगर ये चीज़ हमारे अंदर है कि मार्केट अगर धोखा दे दे या कुछ भी कर दे और फिर अगर हम trade लेते हैं तो सौ परसेंट मेरी गारंटी है हम कभी भी ट्रेडर नहीं बन पाएंगे, कभी भी Profitable Trader नहीं बन पाएंगे। ये आज मेरी बात आप सुन लो, आगे सुन लेना, छः महीने बाद, एक साल बाद देख लेना, अगर यही चीज़ रही तो हम कभी भी जो भी है Profitable Trader नहीं बन पाएंगे। ये सब पर लागू होती है, मेरे ऊपर भी, हर ट्रेडर के ऊपर, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, सबके ऊपर लागू होती है, ठीक है ना। तो क्या करना चाहिए, हमें सब कुछ आता है, हमें अपनी एक स्ट्रैटेजी, एक सेटअप क्रिएट करना है। आप चाहे किसी और का सेटअप ले ले, ये मेरा, मेरे हिसाब से आपको एक खुद की स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी। कैसी, कैसी स्ट्रैटेजी कि भाई मैं जब सपोर्ट पर मार्केट आएगी, या कोई इंडिकेटर का आप सहारा ले सकते हो, ईएमए का सहारा ले सकते हो, है ना, आरएसआई का सहारा ले सकते हो, बोलिंजर, बोलिंजर बैंड का सहारा, मतलब काफ़ी इंडिकेटर है। आपको किसी एक इंडिकेटर का सहारा लेना पड़ेगा जो कि आपको थोड़ा कुछ बताए। और प्राइस एक्शन और सपोर्ट और रेसिस्टेंस यही है, यानी कि सीधी सी सिंपल सी बात ये है, आपको अपनी एक स्ट्रैटेजी क्रिएट करनी पड़ेगी, अपने रूल फॉलो करने पड़ेंगे, रूल बनाने पड़ेंगे, आपको क्रिएट करने पड़ेंगे, खुद से लिखने पड़ेंगे कि मेरे रूल क्या है। आपको अपना एक रिस्क मैनेजमेंट करना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा कि मेरा कितना रिस्क और कितना जो भी है रिवार्ड मुझे लेना है डेली का, ठीक है ना। आपको मनी मैनेजमेंट करनी पड़ेगी, मनी मैनेजमेंट, ये चीज़ें आपको करनी पड़ेगी, ठीक है ना। स्ट्रैटेजी क्रिएट करनी पड़ेगी। ध्यान से सुनो, आज ही काम पर लग जाओ अपने, अगर ट्रेडर जो भी है trading में आगे बढ़ना है।
और आर एस आई ये क्या बोलते हैं, रूल को फॉलो करना पड़ेगा, रूल क्रिएट करने पड़ेंगे, अपने कुछ रूल आपको बनाने पड़ेंगे। एंड ये क्या है, ये मैंने क्या बता दिया यहाँ पर, मैं तो भूल गया। यहाँ पर रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना पड़ेगा, रिस्क मैनेजमेंट बनाना पड़ेगा, और यहाँ पर मनी मैनेजमेंट। रिस्क मैनेजमेंट कैसे कि आपको ये दृढ़ संकल्प लेना पड़ेगा कि मैं आज अगर trading करूँगा तो मैं या तो 20 पॉइंट का एसएल ले लूँगा या मैं 30 से 40 पॉइंट का टारगेट ले लूँगा। अगर मुझे इन दोनों में से यानी कि 35 का या फिर 40 का, यानी मेरा टारगेट 30 से ऊपर और 40 तक का, इसके अंदर अगर रहता है तो मैं trade नहीं करूँगा अगर मुझे ये टारगेट मिल जाता है। और दूसरा कारण, अगर मेरा 20 पॉइंट का एसएल लग जाता है, चाहे वो एक trade में लगे, चाहे वो दो trade में लगे, चाहे वो तीन trade में लगे, 20 पॉइंट का एसएल होते ही trade कट करनी है, आगे trade नहीं लेनी है, क्योंकि मैं सिर्फ 20 पॉइंट का ही एसएल दे सकता हूँ। इसे ही हम बोलते हैं मनी मैनेजमेंट, इसे ही हम बोलते हैं रिस्क मैनेजमेंट। अगर आप 20 पॉइंट का एसएल डेली लेते हो 100 क्वांटिटी में, तो 2000 का लॉस हो गया। कितने का? 2000 का लॉस। आपके पास है 20 के कैपिटल, 20,000 का रह गए आपके पास 18,000। अब अगले दिन नेक्स्ट आप trade करते हो, आपको जो 20 पॉइंट का एसएल हुआ है, लगा है, उसके बारे में आपको एनालिसिस करना है। ये नहीं कि एसएल हिट हो गया अब बस अब कल आएंगे मार्केट में, नहीं। यही तो यार दिक्कत है यार, स्मार्ट ट्रेडर बनना है आपको। आपको देखना है कि भाई ये 20 पॉइंट का एसएल जो मेरा लगा है ये क्यों लगा है, क्यों मुझे मार्केट से लॉस मिला है, ये इसकी पूरी तरीके से जांच जांच पड़ताल करनी है। क्या जांच पड़ताल करनी है एंड देखना है कि किस कैंडल पर जो भी है मैंने एंट्री ली थी, किस कैंडल की वजह से मैंने एग्जिट किया है, या फिर कैसे मार्केट ने मुझे यहाँ पर ट्रैप किया है, जो भी जैसा भी हुआ है। एंट्री आपने ली थी क्या देख कर ली थी, एग्जिट आपने किया था क्या देख कर किया था, मार्केट आपके विरुद्ध आ रही है, क्यों आ रही है, कैसे आ रही है, सारी चीज़ें आपको लिखनी पड़ेगी एक पन्ने में, है ना। अगले दिन नेक्स्ट आपके पास 18,000 का कैपिटल है। नेक्स्ट फिर यही रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना है, अच्छे तरीके से कल वाली गलती नहीं करनी है। 20 पॉइंट का एसएल, 40 पॉइंट का आपका टारगेट। अब इसमें से फिर से आपको trade लेनी है। अब मान के चलो आज के दिन आपका 40 पॉइंट का टारगेट हिट हो जाता है, यानी कि 4000 का प्रॉफिट हो जाता है। तो आज क्या हो गया, आपका कैपिटल हो गया यहाँ पर 22,000। कल का जो लॉस था वो रिकवर हो गया। अब यहाँ पर बेनिफिट ये है कि अगर आप 10 दिन trade करते हो, कितने दिन, 10 दिन trade करते हो, 10 दिन में से अगर आप अगर आप मान के चलो 5 दिन भी, या फिर मान के चलो आठ आप 5 दिन भी आप सही निकल रहे हो और 5 दिन भी आप चार चार हज़ार का प्रॉफिट कर लेते हो, और पाँच दिन आप बीस पॉइंट यानी कि दो दो हज़ार का लॉस कर लेते हो, तो दो पंजे दस हज़ार का आपका लॉस हो गया और चार पंजे बीस हज़ार का आपका प्रॉफिट हो गया। तो कितना हो गया? तो दस हज़ार आप अभी भी प्रॉफिट में रहोगे। क्या दस हज़ार आप प्रॉफिट में रहोगे, यानी कि आपका कैपिटल बढ़कर कितना हो जाएगा, तीस हज़ार हो जाएगा। ये क्यों हुआ? देखो ये आसान है, लेकिन ये आसान तभी है जब आप ना तो अपनी मन की सुनो। मन की कैसे? क्योंकि मन आपका बोलेगा जब भी आपका लॉस होगा या फिर मार्केट आपको दिखेगी ये और ऊपर जा रही है, यहाँ से फिर से ऊपर जा सकती है, मैं फिर trade ले लूँ। देखो चालीस पॉइंट का आपका प्रॉफिट हो गया। आप अगर आप स्मार्ट ट्रेडर हो, आप नियम को फॉलो कर रहे हो, तो आप trade नहीं लोगे, चाहे मार्केट कितनी भी अच्छे तरीके से आपको दिखा रही है कि मैं यहाँ से ऊपर जाऊंगी नीचे गिरूंगी, आप trade नहीं लोगे। लेकिन अगर आप trade लेते हो तो आप ना तो रूल फॉलो कर रहे हो, ना ही आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन सकते हो, ना ही आप जो भी है आगे अपना करियर इसमें बना सकते हो। क्योंकि जब तक ये गलतियाँ होंगी तब तक हम ट्रेडर नहीं बन पाएंगे और Profitable Trader नहीं बन पाएंगे। तो अगर आप देखो दस, दस पॉइंट जो भी है दस के के आप प्रॉफिट में रहते हो, अगर आप पाँच दिन भी अगर लॉस करते हो और पाँच दिन भी प्रॉफिट, तो भी बहुत अच्छी बात है, तो आप दस के के प्रॉफिट में रहते हो। अगर आप कोस्ट टू कोस्ट भी निकल आते हो, बीस के पर ही निकल आते हो, ना लॉस ना प्रॉफिट, तब भी बहुत ज़्यादा अच्छी बात है कि आपने जो भी अपने कैपिटल को बचाया। trade लेने के बावजूद भी आपने नियम को फॉलो किया, रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो किया। एक बात देखना, अगर आप मान के चलो, आप टारगेट लेके चलो कि मैं दस दिन तक इस नियम पर काम करूंगा, और दस दिन के बाद देखना अगर वो दस दिन आपने नियम को फॉलो कर लिया ना, देखना आप ग्यारहवें दिन किस तरीके से एक अलग तरीके के ट्रेडर बन जाओगे। ओनली दस दिन में ही, ओनली दस दिन में ही उन नियमों को फॉलो कर लोगे तो ग्यारहवें दिन आपको एक अलग सा कॉन्फिडेंस आएगा कि मैं जो भी है नियम को फॉलो कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ें मैं कर रहा हूँ, तो आगे से आप जो भी है Profitable Trader बनना आपके लिए स्टार्ट हो जाएगा। मतलब कि थोड़े थोड़े आप इम्प्रूव होने लगोगे बहुत ज़्यादा। तो ये चीज़ें हैं सारी। देखो सारी की सारी बातें छोड़ो, अगर आपको कुछ नहीं आता ना, आपको रिस्क मैनेजमेंट और रूल को फॉलो करना आता है ना, तो भी आप Profitable Trader बन सकते हो मेरे हिसाब से। सच झूठ नहीं बोल रहा, क्योंकि सारी की सारी जड़ रिस्क मैनेजमेंट और रूल को फॉलो करना ही होता है। रिस्क मैनेजमेंट फॉलो नहीं करते ना, इसी कारण से हम लॉस में रहते हैं। रूल को फॉलो नहीं करते, इसी कारण से हम लॉस में रहते हैं। क्यों? क्योंकि सारा डिपेंड trading सब कुछ इन पर ही है, दोनों दो चीज़ों पर है, रिस्क मैनेजमेंट और रूल पर। क्यों? रूल को फॉलो करेंगे तो ओवर trading भी नहीं होगी, रूल को फॉलो करेंगे तो हम कोई गलत डिसीजन नहीं लेंगे, ठीक है ना। रूल को फॉलो करेंगे तो कुछ गलत होगा ही नहीं, क्योंकि जो रूल आपने बनाए हैं उनको ही आप करोगे तो गलत कैसे होगा।
समझ रहे हो ना? तो बस दो चीज़ों पर काम करो, रूल पर काम करो, अपने रूल क्रिएट करो, रिस्क मैनेजमेंट क्रिएट करो, उन पर काम करो। गारंटी लेता हूँ आप कैसे एक बढ़िया ट्रेडर, एक बढ़िया Profitable Trader कैसे नहीं बनोगे, फिर मुझे बताना, देखना इस चीज़ को फॉलो करके। अब बात आती है कि चार्ट एनालिसिस आपने नहीं बताया। अब मैं चार्ट एनालिसिस क्या बताऊं, ये सबको पता है, आपको भी पता है। सपोर्ट से मार्केट उठती है, रेसिस्टेंस से मार्केट नीचे आती है। ये तो सिर्फ मतलब एक तरीका है कि भाई साहब वीडियो पर व्यूज़ लाने का। आपको आप क्या नया है, कुछ नया नहीं है, सपोर्ट रेसिस्टेंस ही आपने सीखा हुआ है, मुझे पता है ये सबको आता है, सबने सीखा हुआ है। trading में 90% साइकोलॉजी काम करती है और 10% ही एजुकेशन काम करती है। मैं तभी तो बोल रहा हूँ कि साइकोलॉजी इंप्रूव करो। साइकोलॉजी वो ही जो मैंने अभी आपको बताया है कि नियम को फॉलो नहीं करते, मतलब कभी भी trade ले लेते हैं, ओवर trading करते हैं, होप trading करते हैं, है ना। मार्केट आपको बुला रही है फिर आप trade ले लेते हो, लॉस होने के बावजूद भी रिस्क मैनेजमेंट जो भी है ख़राब कर लेती हो। यही तो है साइकोलॉजी। 90% साइकोलॉजी काम करती है trading में। चार्ट पैटर्न ये वो ये सब कुछ आपको पता है, ये सब कुछ आपको पता है, ठीक है ना। तो इसी कारण से कोई चार्ट पैट चार्ट में एनालिसिस करने वाली कोई ज़्यादा ज़रूरी बात नहीं है। चार्ट मार्केट में दो तरह के सपोर्ट रेसिस्ट-, सपोर्ट रेसिस्टेंस होते हैं। एक तो ऐसे होते हैं तिरछे, मतलब कि उल्टे, और एक ऐसे होते हैं सीधे, जो कि जिन्हें हम हॉरिजॉन्टल लाइन कहते हैं। एक तो इस तरीके से होते हैं जो कि अप ट्रेंड होते हैं, जैसे कि ये अप ट्रेंड मार्केट हो गई, ये हो गया रेसिस्टेंस, ये हो गया सपोर्ट। एक यहाँ पर ये डाउन ट्रेंड मार्केट हो गई, तो ये हो गया सपोर्ट और ये हो गया रेसिस्टेंस, और एक हो गई यहाँ पर ये हो गया सपोर्ट, ये हो गया रेसिस्टेंस। इस तरीके से मार्केट चल। अभी अगर आप देखोगे मार्केट का स्ट्रक्चर फिन निफ्टी 15 मिनट के चार्ट फ्रेम में, हमेशा 15 मिनट के चार्ट फ्रेम में और 30 मिनट के चार्ट फ्रेम में आपको चार्ट एनालिसिस करना है, ठीक है ना। 5 मिनट के में नहीं करना है, ठीक है ना। अभी यहाँ पर आपको क्या दिखेगा मुझे ये बताइएगा। देखो सीधी सी सिंपल सी बात है, आपको कंफ्यूज होना ही नहीं है। हमें मार्केट में मार्केट कैसे चलती है, बाइंग और सेलिंग। बाय करेगा तो मार्केट ऊपर जाएगी, सेल होगी तो मार्केट नीचे आएगी। तो आपको सिर्फ ये दो लेवल याद देखने की मार्केट में सेलिंग कहाँ से आ रही है और बाइंग कहाँ से आ रही है, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ से सेलिंग आ रही है बार बार इस ट्रेंड लाइन से, जो कि मैंने लगा भी रखी है पहले से ही, और यहाँ से इस लेवल से बार बार मार्केट में बाइंग आ रही है। तो बस सिंपल सा है, आपको पता चल गया कि ये तो सपोर्ट है और ये है रेसिस्टेंस। अब तब तक हमें ऊपर की मूवमेंट नहीं मिलेगी जब तक कि मार्केट इसको ब्रेक नहीं करेगा, और तब तक कि हमें नीचे कोई बड़ा मूव नहीं मिलेगा जब तक कि मार्केट इस सपोर्ट को, ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं करेगा। सीधा सा सिंपल सा ये एक यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से मार्केट अप ट्रेंड है। यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम में, मतलब कि बड़े अगर हम जोन में देखें तो यहाँ पर मार्केट हर वक्त ऊपर जा रही है, क्योंकि हर लो ऊपर बन रहा है। ये देख रहे हो ना आप, हर लो ऊपर बन रहा है, हर लो के ऊपर बन रहा है, मतलब मार्केट अप ट्रेंड में है। लेकिन हमें तो इंट्राडे करना है, तो एक दिन का जानना है, तो उसके लिए भी आपको पता होगा। लेकिन आपको पहले, सबसे पहले आपको क्या करना है, बड़े टाइम फ्रेम में यहाँ पर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊँ, ये मैं आपको बता भी चुका हूँ किस तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं। अगर आप देखोगे तो अभी मार्केट बिल्कुल कहाँ पर खड़ी है, सपोर्ट पर खड़ी है, ठीक है ना, बिल्कुल सपोर्ट। क्योंकि अगर आप देखोगे तो यहाँ से बाइंग आई है, तो यहाँ से हम अब यहाँ पर हमें क्या डिसीजन लेना है, यहाँ से हम बाय करें या सेल करें, वो हमें मार्केट के ऊपर छोड़ देना है। मार्केट को डिसीजन लेने दीजिएगा, उसके बाद ही हमें डिसीजन लेना है, आपको डिसीजन नहीं लेना है। हमें ये पता है कि सपोर्ट है, सबको ये पता है कि सपोर्ट है, हमें भी पता है और सभी को पता है, है ना। मार्केट देखो कोशिश कर रही थी बार बार सपोर्ट लेने की, लेकिन हर बार क्या हो रहा है कि इस लेवल से सेलिंग आ रही है, इस लेवल से बार बार सेलिंग आ रही है। अब की बार क्या हुआ, मतलब यहाँ से मार्केट आठ तारीख को ओपन होती है, सात तारीख को मार्केट ओपन होती है, सीधी मार्केट नीचे आती है, नीचे आती है, नीचे आती है। आठ तारीख को भी मार्केट नीचे आती है। अगर आप देखोगे आठ तारीख को भी मार्केट यहाँ से ऊपर नहीं जा पाती है। तो सीधी सी सिंपल सी बात है, अपने लिए रेसिस्टेंस ये वाला काम करेगा। क्यों क्यों करेगा भाई? क्योंकि यहाँ से सेलिंग आ रही है, मतलब कि यहाँ पर बार बार ऊपर जाए नहीं है मार्केट, तो यहाँ पर अपना रेसिस्टेंस है सिंपल सा। और भाई बाइंग कहाँ से आ रही है? बाइंग बार बार यहाँ से आ रही है, यहाँ से आ रही है। ये लेवल मार्केट ने अब देखो ब्रेक कर दिया, ध्यान से देखो, ये लेवल मार्केट ने ब्रेक कर दिया, ठीक है ना। अब ये अपने लिए रेसिस्टेंस बन गया, अब ये अपने लिए रेसिस्टेंस बन गया, और अभी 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 मार्केट के लिए सपोर्ट का काम ये वाला करेगा, तो ये अपना रेसिस्टेंस बन गया। अभी इंट्राडे अगर हम कर रहे हैं ना तो उसका बता रहा हूँ, और ये अपना सपोर्ट बन गया। अब हमें कब trade लेनी है, हमें कॉल के लिए कब trade लेनी है, हमें कन्फर्म अच्छे तरीके से कन्फर्म होना है अगर आपको, तो होना पड़ेगा इस लेवल के ऊपर ये जाए, यहाँ पर जाने के बाद इस लेवल को ब्रेक करे, क्योंकि स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस तो यही है ना। स्ट्रॉन्ग अगर आपको भाई दस पॉइंट चाहिए, आपको बीस पॉइंट चाहिए, आपको स्कैल्पिंग करनी है तो कोई दिक्कत नहीं है, स्कैल्पिंग आप इतने लेवल में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको बीस तीस पॉइंट आराम से मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको बड़े टारगेट चाहिए, हंड्रेड पॉइंट, दो सौ पॉइंट आपको चाहिए, तो उसके लिए आपको या फिर मार्केट को इसके ऊपर जाना ही पड़ेगा, ठीक है ना। इसके ऊपर जाएगी, इसके बाद यहाँ पर सस्टेंस करे या तो उसके बाद ऊपर की तरफ ब्रेक करे, या यहाँ पर, यहाँ पर क्या करे, यहाँ पर स्विंग बनाए, उसके बाद यहाँ पर आपकी एंट्री होगी। अब मुझे कंफर्म कब होना है कि अच्छे तरीके से मैं यहाँ पर बाइंग करना चाहता हूँ। यहाँ पर आप, यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर आप दो ही कंडीशन में बाय कर सकते हो। कैसे?
अब अगर मैं पीछे का सिस्टम दिखाऊं, आज से पहले, मतलब कि काफ़ी दिन पहले, पाँच तारीख की बात है, ये नवंबर की बात है, सीधा मार्केट यहाँ से ओपन होती है, सीधा सेलिंग आती है मार्केट में, बड़ी कैंडल बनती है, सीधी मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देती है। नहीं तो पीछे की साइड अगर आप देखोगे तो यहाँ से बार बार बाइंग आई है। तो क्या करती है मार्केट, इसको ब्रेक करती है। ब्रेक करने के बाद देखो यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, गौर से देखना यहाँ पर क्या दिख रहा है। यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि मार्केट ने यहाँ पर रिटेस्ट किया है। देखो इस कैंडल में रिटेस्ट किया है, जो ये नेगेटिव कैंडल बनी है ना, रिजेक्शन। देखो कैंडल की विक देखो, कैंडल की विक देखो कि मार्केट ने यहाँ पर एक रिजेक्शन लिया है और फिर नीचे की तरफ आई है। तो इसी तरीके से अगर यहाँ पर स्विंग बनता है, नीचे की तरफ मार्केट आती है, रिटेस्ट करती है, यहाँ पर कोई नेगेटिव कैंडल फॉर्म होती है, तो यहाँ पर अपनी एक पुट में एंट्री बन सकती है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मैं क्या बोलूँगा, रिस्क है। अब रिस्क तो है भाई, मार्केट में रिस्क तो है, उसके लिए क्या ज़रूरी है, एसएल। अब एसएल तभी तो दिया है सभी का, मतलब एसएल तभी तो है, मार्केट में रिस्क है तो एसएल तभी तो है, एसएल नहीं होता तो रिस्क ही नहीं होता, फिर क्या भाई, फिर कुछ नहीं है। देखो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे कि यहाँ पर मार्केट ने क्या किया था, स्विंग बनाया था, तो यहाँ पर अपनी एक पुट में trade हो सकती है, सेलिंग कर सकती हो आप, call OI, call open interest की सेलिंग जो भी है, ठीक है ना। अब आपका एसएल और टारगेट क्या होगा, देखो एसएल पर आपको बने रहना है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना। यहाँ पर जो कैंडल का हाई है या फिर ये मार्केट इसने स्विंग बनाया है इस तरीके से, ये वाला स्विंग है ना, इस स्विंग के हाई का यानी कि यहाँ का आपका एसएल होगा। टारगेट कहाँ पर होगा, आपका टारगेट होगा वो आपको सेट करना है। या तो आप लेवल का टारगेट लेके चलो, लेवल कैसे, जैसे कि यहाँ पर आपकी बाइंग हुई तो इसके दो हिस्से, मतलब कि एक दो गुना कर लो, जैसे कि एक गुना इतना हो गया इस स्विंग का, दो गुना हो गया इतना, तो इतना आप टारगेट लेके चल सकते हो। अब देखो हर बार ये ऐसा टारगेट आपको नहीं मिलेगा, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आपको या तो 20 पॉइंट या फिर 30 पॉइंट या फिर 40 पॉइंट ये टारगेट रखना होगा। और अगर कंडीशन ख़राब दिखती है आपको मार्केट में, ऐसी कंडीशन कि जहाँ पर सपोर्ट है, जहाँ पर थोड़ा सा रिस्की है, तो जितना प्रॉफिट चल रहा है उतना आप बुक कर लीजिएगा, लॉस से अच्छा प्रॉफिट है, ठीक है ना। तो उस कंडीशन में आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पर मुझे एग्जिट करना है, तो यहाँ पर हम एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप देखोगे मार्केट ने यहाँ पर एक रिटेस्ट किया था और यहाँ पर इस लो को ब्रेक नहीं कर पाई। अगर ये इस लो को ब्रेक कर देती तो हम कंटिन्यू अपने trade को रख सकते थे और वो लेवल होता यहाँ पर ये वाला।
यहाँ तक का हम टारगेट लेके चल सकते थे, लेकिन यहाँ पर मार्केट ने इस स्विंग को ब्रेक किया ही नहीं है, तो उसी वक्त आपको अपने trade को एग्जिट कर देना है, क्योंकि कैंडल कैसी फॉर्म हो गई है अगर आप देखोगे यहाँ पर ग्रीन कैंडल फॉर्म हो गई है, तो आप यहाँ पर एंट्री करोगे कहाँ पर, इस तरीके से रिजेक्शन आया है ना, तो एंट्री तो आपकी यहाँ पर बनेगी, एसएल होगा यहाँ पर, और मार्केट आया यहाँ तक, तो आप कोस्ट टू कोस्ट जो भी है 10-15 पॉइंट के जो भी मिल रहे हैं, तो यहाँ पर आपको एग्जिट करना पड़ेगा, एक्शन लेना पड़ेगा, कैंडल के क्लोजिंग पर आपको एक्शन लेना पड़ेगा, क्योंकि इस लेवल को जब तक ब्रेक नहीं करेगी ना मार्केट, ये इस तरीके से इस लेवल को, तब तक मार्केट नीचे नहीं जाएगी। देखो मार्केट नीचे गई भी नहीं है और दूसरे दिन मार्केट ने बहुत वॉलेटिलिटी आई है। ये क्यों आई है ये? क्योंकि ये एक ऐसा सपोर्ट है जो कि पिछले काफ़ी दिनों से मार्केट फॉलो कर रही है। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो होता है ना, वहाँ पर ऐसी कैंडल बनती है। देखो ये वाली कैंडल बनी, ऐसी कैंडल बनती है जहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होता है। तो सीधा डायरेक्ट मार्केट के लिए सपोर्ट ये होगा 600 का। उसके बाद स्ट्रॉन्ग बहुत तगड़ा सपोर्ट होगा ये वाला 23,440 के आसपास, ठीक है ना। अगर मार्केट यहाँ से नीचे निकलती है, यहाँ से स्विंग बनता है, नीचे निकलती है, तो बहुत छोटा सा टारगेट आपको रखना है, कोई बड़ा टारगेट नहीं, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ से बाइंग आ सकती है। तो सीधा मार्केट, एक तो सीधा टारगेट होगा 600 का, उससे पहले थोड़ा बहुत हो सकता है मार्केट यहाँ पर 700 पर दिक्कत दे। क्यों मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर दिक्कत दी थी। देखो इस तरीके से मार्केट ने स्विंग बनाया था, यहाँ पर मार्केट ने दिक्कत दी थी, तो ये 640 680 ऐसा ये लेवल है। तो मार्केट के जाने के चांसेस तो फिर ये 600 तक रहेंगे, ठीक है ना। उसके बाद ये, ये यहाँ पर सपोर्ट है 520 के आसपास, 480 के आसपास। तो इस तरीके से आपकी एंट्री होगी। देखो एंट्री गलत अगर हो जाएगी तो आपका एसएल आपका साथ देगा, तो एसएल बहुत ज़रूरी है। एंट्री मैंने आपको बता दी, इस तरीके से स्विंग बनता है तभी आपकी एंट्री होती है। सीधा मार्केट जाएगी वो trade कभी भी आपको नहीं लेनी है। कैसे? सीधी मार्केट गिरती आ रही गिरती, ऐसे trade नहीं लेनी है। कभी कभार आपका प्रॉफिट हो जाएगा, लेकिन किसी दिन आप गवा दोगे बहुत अच्छे तरीके से, क्योंकि ऐसी कंडीशन में आपका एसएल कहाँ पर है, एसएल कहाँ पर है? हाँ भाई मुझे यहाँ पर एग्जिट कर देना, वो बात अलग है कि आपने 20 पॉइंट का एसएल लगा दिया और trade मार दी, वो बात अलग है, ठीक है ना। वो फिर तुक्का हो गया यार, कोई एनालिसिस थोड़ी ना है कि मार्केट जा रही है आप trade मार दोगे, तो वो तुक्का बोलेंगे उसको, है ना, तुक्का बोलेंगे ना, सही बताना, तुक्का बोलेंगे उसको कि हो जाएगा प्रॉफिट, कोई दिक्कत नहीं है, जाएगा तो 20 पॉइंट का एसएल जाएगा, क्या दिक्कत है, आएगा तो 40-50 पॉइंट आएगा, तो वो तुक्का हो गया, ठीक है ना। वो कोई आपकी स्ट्रैटेजी नहीं है, तो ऐसी trade नहीं करनी है आपको, क्योंकि कॉन्फिडेंस कैसे आएगा। मान लो मार्केट नीचे आ रही है, आपने trade मार दी और हो गया भाई, आप आज आपका 20,000 का प्रॉफिट हो गया। अब आपने क्या, आप सोचोगे यार ये कैसे प्रॉफिट हो गया आज के दिन, मेरा तो प्रॉफिट ही नहीं होता ये आज।
और कैसे प्रॉफिट हो गया, मतलब आपको थोड़ा सा अफसोस नहीं होगा अपने ऊपर, यार मैं ऐसा कैसे कैसे, मैंने तो एनालिसिस भी नहीं किया, या तो मेरी स्ट्रैटेजी के अरे परे भी नहीं है, ये तो नहीं पता कैसे क्या हो गया, ऐसे दिमाग में आएगा ना, फिर आपके दिमाग में आएगा अरे ये तो तुक्का था। तो आप वो जो पैसा आपने कमाया है बीस हज़ार का, वो फिर ऐसे ही है, मज़ा नहीं आएगा उसका, उसको कमाने में। आपको मज़ा तब आएगा जब आपकी एनालिसिस के हिसाब से, आपके सेटअप, आपकी स्ट्रैटेजी के हिसाब से मार्केट ने आपको प्रॉफिट दिया है, उस दिन मज़ा आएगा आपको उस प्रॉफिट को घर ले जाने में, है ना। तुक्के में या फिर किसी के बताने में, टिप्स के चक लेने के चक्कर में कोई बताता है कि यहाँ पर trade ले ले, उसमें मज़ा नहीं आता भाई। खुद एनालिसिस करके, खुद स्ट्रैटेजी क्रिएट करके, खुद के दम पर प्रॉफिट करते हैं ना, उसमें मज़ा आता है। और तभी आप ट्रेडर कहलाओगे। किसी दूसरे के दम पर अगर आप trading करोगे, trade लोगे, प्रॉफिट करोगे, तो वो ट्रेडर नहीं हो आप। ट्रेडर वो है जो बता रहा है, और वो भी नहीं है। टिप्स जो देता है वो ट्रेडर नहीं है, ठीक है ना। तो सिंपल सा बस यही है मार्केट में सबसे ज़्यादा जो मार्केट में चलते हैं। देखो यार मार्केट है, Stock Market है, अच्छे अच्छे को हिला देती है, अच्छे अच्छे का सब कुछ ख़त्म कर देती है। ये रोड से आपको सीधा आसमानों में पहुंचा देती है और आसमान से सीधा रोड पर ले आती है। और डिपेंड करता है कि आप रोड पर हैं या आसमान में, ठीक है ना। आप कहाँ पर है? अगर आप रोड पर हैं, तो अगर आप आसमान में पहुँच जाते हैं तो वहाँ पर डटना, वहाँ पर सस्टेन्स करना, यही सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है। Stock Market में अगर आए हो तो सस्टेन्स करना बहुत मुश्किल है। Stock Market में डटे रहना ही बहुत मुश्किल है भाई साहब। पैसे कमाने की तो अलग बात है, डटे ही रहना बहुत मुश्किल है कि आप डट जाओ एक महीने, आप डट जाओ एक साल, एक साल आप डट जाओ, वो ही बहुत बड़ी बात है यार Stock Market में भाई। अच्छे अच्छे हिल जाते हैं यार, समझ रहे हो ना। देख लो यार, Stock Market बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, मैं तो बोलता हूँ सबके बस की बात बिल्कुल नहीं है ये। इसको सिर्फ वो ही कर सकता है जिसके पास एक इनकम सोर्स हो साइड में, एंड जॉब वाला बंदा कितना रिस्क लेगा, क्योंकि Stock Market में मुझे नहीं लगता कि एक साल दो साल से पहले आप सीख पाओ। इतना तो टाइम आपको भाई साहब घिसड़ने में लग जाएगा, घिसड़ना पड़ेगा पहले आपको, उसके बाद देखो आप चाहते हो मैं हज़ार रुपये डेली का कमा लूँगा, नहीं कमा पाओगे, गारंटी लेता हूँ, कितनी भी तगड़ी स्ट्रैटेजी हो, क्योंकि अरे भाई साहब नब्बे परसेंट साइकोलॉजी चलती है, सीख तो सभी लेंगे ना, प्रॉफिट नहीं होगा, वो प्रॉफिट हो भी जाएगा तो लॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि नब्बे परसेंट साइकोलॉजी, और वो कैसे आएगी, वो एक्सपीरियंस से आएगी। मार्केट में आप लॉस करोगे, प्रॉफिट करोगे, लॉस, प्रॉफिट से लॉस, लॉस से प्रॉफिट, प्रॉफिट से लॉस, जब लॉस से प्रॉफिट और प्रॉफिट से लॉस होगा ना, मार्केट जब आपसे छीन लेगी, तो तब आपको सीखने को मिलेगा, इतने आपको सीखने को नहीं मिलेगा, ठीक है ना।
हाँ, काफ़ी मज़ा आया होगा आज आपको, क्योंकि यार एजुकेशन तो सबके पास है, लेकिन मुझे पता है कि मार्केट में साइकोलॉजी चलती है, एजुकेशन तो चलती है, आपको पता तो होना चाहिए कहाँ पर एंट्री एग्जिट करनी है, लेकिन ज़्यादा भाई साहब साइकोलॉजी चलती है, ठीक है ना। तो बस सब कुछ आता है आपको, मुझे पता है, और लर्निंग पर थोड़ा फोकस कीजिए, साथ में साइकोलॉजी इंप्रूव कीजिए। जो मैंने आपको नियम, जो आपको रूल बताए हैं, बताए नहीं मैंने आपको रूल, आपको खुद क्रिएट करने हैं। मुझे क्या पता आप कैसे रूल फॉलो करोगे, कैसे आपका रिस्क मैनेजमेंट है, ठीक है ना। हाँ, लेकिन एक बात है, आपको अपने हिसाब से बनाना पड़ेगा रूल, आपको अपने हिसाब से स्ट्रैटेजी क्रिएट करनी पड़ेगी, किस स्ट्रैटेजी में आप स्टेबल हो, आपको देखना पड़ेगा कि ये क्या होता है, ऐसे करूँ तो ऐसे क्या होता है, मतलब काफ़ी चीज़ें आपको देखनी पड़ेगी, तब जाकर आप ये सीखेंगे, ठीक है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। काफ़ी कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिली होगी आज के दिन। ये मैंने आपको यार थोड़ा सा बताना समझा यार, ठीक है ना। ये चीज़ें आपको सीखनी पड़ेगी। trading बहुत, मतलब कि मैं बोलता हूँ बहुत बहुत वैसी चीज़ है यार, बहुत कैसे समझाऊँ आपको, समझा नहीं पाऊँगा, <laughs> लफ्ज़ों से नहीं समझा सकता आपको, क्योंकि इसमें यार वो चीज़ें आपको सहन करनी पड़ेगी जो और कहीं नहीं करनी पड़ेगी। आप भूखे भी रह सकते हो, लेकिन यहाँ पर बहुत बुरा काम होता है यार, सही में झूठ नहीं बोला, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको सहन करनी पड़ेगी एक तरीके से। यहाँ पर जो सहन कर गया ना, जो डट गया, और जो भाई उसकी मौज है, राज करेगा इसमें, झूठ नहीं बोल रहा, राज करेगा राज, क्योंकि इसमें सिर्फ वो ही निकलते हैं। निखरना पड़ता है आपको, निखरना पड़ता है, धुले धोएगी आपको मार्केट, उसके बाद निखरना पड़ेगा आपको, निखर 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 कर निखर निखर कर जब आप कहीं कामयाब ट्रेडर बनोगे। अन्यथा अगर आप मार्केट आपको धो रही है और आप ख़त्म हो गए तो फिर आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, ठीक है ना। तो बहुत बातें हो चुकी हैं, काफ़ी मज़ा आया होगा। मोटिवेट बिल्कुल नहीं होना है, डिसिप्लिन में रहना है। मोटिवेट बिल्कुल नहीं होना है, डिसिप्लिन में रहना है, और रूल को फॉलो करना है, रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना है और आगे बढ़ना है। कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़िएगा, भगवान आपका साथ दे एंड काम करते रहिएगा, सीखते रहिएगा, और मैं आपके साथ हूँ ही। एंड मज़ा आएगा काफ़ी, मैं आपको सिखाऊंगा, इसलिए मैं आपको लाइव trading करके दिखाता हूँ। लाइव मैं इसलिए नहीं करता हूँ, आपका क्वेश्चन होगा लाइव, लाइव नहीं करूँगा मैं, क्यों? क्योंकि लाइव में यार वो बातें मज़ा नहीं आता है, क्योंकि सभी कॉल मांगेंगे कि यहाँ पर बाय करूँ। लाइव आते ही क्यों है कोई, को क्यों आते लाइव? अगर कोई आता है तो वो क्यों आता है? वो आपको trade देना आता है कि यहाँ पर बाय कर लो, यहाँ पर सेल कर दो, मार्केट यहाँ तक जाएगा, यहाँ तक जाएगा, ये आपको वो बताने आता है। और आप ये करते हो कि भाई वो बताएगा मैं बाय करूँगा, तो यार फ़ायदा क्या है? आप ट्रेडर थोड़ी ना हो यार, ट्रेडर हो आप, बताओ ब्रह्मन, आप किसी के दम पर बाय कर रहे हो, खुद के दम पर बाय करो ना यार, लाइव में क्यों जाते हो?
लाइव में क्यों जाते हो? जो वो सिखाते हैं, वो लाइव में सिखाते हैं, वो सीखो। कॉल टिप्स मत लो, कुछ मत लो, वो जो बता रहा है मत लो, ठीक है ना। अगर वो बता रहा है तो उससे पूछो कि भाई साहब क्यों, क्यों बाई करूँ यहाँ से, क्यों बाई करना है, क्यों मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी, तो अलग बात है, ठीक है ना। तो बहुत आज <laughs> मज़ा आया हुआ, सीख लिया हुआ काफ़ी कुछ, है ना। तो फॉलो करना जो भी मैंने आपको कुछ बताया। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you.